हेलो प्यारे विद्यार्थियों, hello student, hope all are well, आप सभी अच्छे होंगे। यहाँ हम कोशिका के संबंध में महत्वपूर्ण तथ्य भाग दो लेके आए हैं। भाग एक ऑलरेडी वीडियो बन चुका है जो अपलोडेड है। अब हम यहाँ पे दूसरा भाग लेके आए हैं उसी से संबंधित, और इसके साथ इसके जो पीडीएफ हैं वो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक पर क्लिक करके सीधे टेलीग्राम से प्राप्त कर सकते हैं, टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, तो सबसे बड़ी कोशिका, अब हम सीधे पॉइंट पे आते हैं। इससे पहले आप मेरा चैनल subscribe करें, लाइक करें और बहुत से बच्चों को इस पर लेके आएं, शेयर करें और आपको ये महत्वपूर्ण तथ्य छोटे से वीडियो में आपको अच्छी जानकारी दे के जाएगा। तो subscribe करना मत भूलें, लाल button जरूर दबाएं, लाइक करें और कमेंट करें ताकि आपका प्रोत्साहन मिलता रहे नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। तो हम शुरुआत करते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए हुए। कोशिका के संबंध में महत्वपूर्ण तथ्य भाग दो, भाग एक ऑलरेडी बन गया है। तो हम नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। सबसे बड़ी कोशिका, सबसे बड़ी कोशिका जो होती है वो शुतुरमुर्ग का अंडा या ऑस्ट्रिच होता है। ये आप याद कर लीजिए, जो सबसे बड़ी कोशिका है वो शुतुरमुर्ग का अंडा या ऑस्ट्रिच। बहुत से कॉम्पिटिटिव एग्जाम में और ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो आप अपने याद कर सकते हैं। सबसे लंबी कोशिका हमारे शरीर में कौन सी होती है? तंत्रिका कोशिका, या हम कहते हैं नर्व सेल्स। नर्व सेल्स को हम सबसे लंबी या सबसे बिग लॉन्ग सेल्स हम नाम देते हैं नर्व सेल का। जो लॉन्ग सेल्स है या लंबी कोशिका हमारे शरीर में होती है, तंत्रिका कोशिका hindi में और नर्व सेल्स हम बोलते हैं इंग्लिश में। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कोशिका भित्ति या सेल वॉल। ये पॉइंट सबको ही लगभग पता होगा। सेल वॉल जो होती है केवल पादप कोशिका या प्लांट सेल्स में ही पाई जाती है, में उपस्थित रहती है। तो सेल वॉल या सेल कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति या सेल वॉल, यहाँ पे आप स्क्रीन पे आसानी से एकदम साफ साफ लिखा हुआ है कोशिका भित्ति या सेल वॉल केवल पादप कोशिकाओं, कोशिका या प्लांट सेल में उपस्थित रहता है। अब हम नेक्स्ट पॉइंट में आते हैं राइबोसोम। राइबोसोम स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, ये राइबोसोम प्रोटीन संश्लेषण के लिए उत्तरदायी कोशिकांग है। राइबोसोम एक ऐसा कोशिकांग है जिसमें प्रोटीन का संश्लेषण होता है। ये पॉइंट नोट करने वाला है, आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, राइबोसोम प्रोटीन संश्लेषण के लिए उत्तरदायी कोशिकांग है। माइटोकॉन्ड्रिया, अब नेक्स्ट पॉइंट आते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। कोशिका में ऑक्सीकरण इसी में होता है। जो ऑक्सीकरण होता है हमारे कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया जो पाई जाती है उसी में ऑक्सीकरण होता है। तो ये पॉइंट्स थे जो बहुत महत्वपूर्ण थे। एक बार हम फिर से रिवाइज कर लेते हैं। क्या भाग दो कोशिका के संबंध में महत्वपूर्ण तत्व पहला है सबसे बड़ी कोशिका। ये आप अपने स्क्रीन पर देखिए, साफ साफ लिखा है शुतुरमुर्ग का अंडा या ऑस्ट्रिच, इंग्लिश में बोलते हैं ostrich, big egg of ostrich या शुतुरमुर्ग का अंडा सबसे बड़ी कोशिका है, बिग सेल जो पाई जाती है वो शुतुरमुर्ग का अंडा। सबसे लंबी कोशिका या लॉन्ग सेल्स जो होती है हमारे बॉडी में, शरीर में, तंत्रिका कोशिकाएं या इंग्लिश में बोलते हैं नर्व सेल्स। कोशिका भित्ति सेल वॉल केवल पादप कोशिका या प्लांट सेल में उपस्थित रहती है। राइबोसोम प्रोटीन संश्लेषण के लिए उत्तरदायी कोशिकांग है। माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका में ऑक्सीकरण इसी में होता है। अब हम ये भाग यहीं पे समाप्त करते हैं। इस तरह के वीडियो को पाने के लिए आप लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर दबाएं, कमेंट जरूर करें। इस कमेंट से हमें जरूर प्रोत्साहन मिलता है ताकि बच्चों तक ये knowledge पहुंच सके और इसका पीडीएफ का लिंक जो है हम वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। Thank you.